नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ सैमसंग गैलेक्सी f12 है आपके पास, f02s है, कोई भी मॉडल है, तो यहाँ पे आप कॉल फॉरवर्ड कैसे कर सकते हैं किसी दूसरे नंबर पे। तो कॉल फॉरवर्डिंग करने के लिए आप चले जाएंगे यहाँ पे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद, सॉरी मैं यहाँ से डायलर से बता देती हूँ, डायलर पे जाना है आपको। डायलर पे जाने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे जाएंगे और सेटिंग पे जाएंगे। तो सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पे सप्लीमेंट्री सर्विसेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक कर लेंगे और वेट कर लेंगे। आपके सामने इस टाइप से ऑप्शन खुल के सामने आ जाएगा। अब यहाँ पे जो कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आपको वॉइस कॉल फॉरवर्ड करनी है या फिर वीडियो कॉल, तो मैं वॉइस कॉल पे क्लिक करूँगी और वेट कर लेंगे। तो यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे दो तीन ऑप्शन है, जैसे कि आपका always forward, when busy. Always यानी कि हमेशा आपकी कॉल किसी नंबर पे फॉरवर्ड होगी। When busy यानी कि जब आप बिज़ी रहेंगे उस दौरान किसी की कॉल आती है तो दूसरे नंबर पे फॉरवर्ड हो जाती है। अनआंसर्ड यानी कि जब आप एक बेल पे फ़ोन नहीं उठाते हैं तो दूसरी कॉल किसी और नंबर पे फॉरवर्ड हो जाती है। अनरीचेबल का मतलब होता है यहाँ पे अगर आप अपना नंबर डालते हैं, फ़िलहाल के लिए कंपनी का नंबर डाला हुआ है जिससे आपको मैसेज रिसीव होता है या नोटिफिकेशन रिसीव होता है कि आपका फ़ोन अनरीचेबल जा रहा है। तो यहाँ पे आप अपना दूसरा नंबर भी ऐड कर सकते हैं ताकि जब अनरीचेबल हो तो यहाँ पे उस कंडीशन में आपके दूसरे नंबर पे आपकी कॉल चली जाए, ट्रांसफ़र हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पे आप अपना नंबर ऐड कर सकते हैं। तो मोस्टली लोग यहाँ पे अनरीचेबल के लिए करते हैं ताकि जब अनरीचेबल जाए उनका फ़ोन तो उस कंडीशन में किसी की भी इम्पोर्टेंट कॉल आए तो यहाँ पे वो आपका दूसरे आपके नंबर पे आए। मैंने अपडेट कर दिया है तो देख सकते हैं मेरा वाला नंबर ऐड हो गया है। तो यहाँ पे इस टाइप से आप किसी भी कंडीशन में अपनी कॉल को फॉरवर्ड कर सकते हैं। आई होप गाइज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।